लोग सबा की आठ सीटों पर मतदान सामगरी का वितरन जारी है सुबह से ही रवाना हुई पोलिंग पार्टियां चौथे चरण में एक करोड 63 लाख मतदाता करेंगे वोट लगाता जो अब पूरा चुनाव का कवरेज है वोविस्तार न्यूज आपको दिखा रहा है और जहां पर अब चौथे चरण का मतदान कल होना है दस राज्यों की 96 सीटों पर जब मतदान कल होना और उसमें भी अगर मध्यप्रदेश की बात करें तो मध्यप्रदेश की 8 सीटे शामिल है अब उसको लेकर प्रक्रिया जो है उसको अंतम स्वरूप दिया जा रहा है मतदान दल मतदान सामगरी के साथ रवाना हो रहे हैं और अपने बूट्स पर पहुँच रहे हैं इसी पर ये चार तस्वीरे देखे आप बुरहानपुर, इंदौर, उज्जैन और रतलाम ये वो सीटे है ये वो सीटे है जहाँ पर कल चौथे चरण के तहत मतदान होना है बुरहानपुर खंडवा में आता है खंडवा उसकी लोगसबा सीटे है लेकिन इंदौर, उज्जैन, रतलाम ये वो सीटे जहाँ पर मतदान कल होगा और देखे चौथे चरण में आठ सीटे शामिल है MPQ उसमें से चार सीटों की तस्वीरे हम आप तक लाए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मतदान सामगरी का वितरन लगाता जारी है पोलिंग पाटिया तयार कर ली गई है और सुबह से ही रवाना हो चुके है पोलिंग पाटिया और आपके साथ आपको इसके साथ साथ ये जानकारी भी देदू की चौथे चरण में एक करोड़ त्रेसट लाख मतदाता करेंगे वोट तो देखिये 13 माई को लोगसभा चुनाव के चौथे चरण के तहत मतदान होना है जिसमें MPQ भी आठ सीटे शामिल है इन आठ सीटों में इन दो लोगसभा सीट पर भी कल ही वोटिंग होनी है जहां तयारियां जोरो शोरो से की जा रही है मतदान सामगरी का वितरन पोलिंग बूट्स के लिए शुरू हो गया है क्या कुछ तैयारया चल रही है मतदान सामगरी वित्रण के स्टेडियम से जायजा लिया है हमारे समवादाता पुनीत विजेवर ये ने कल 13 माई सोंवार को इन दो लोगसभा शेत्म के लिए होने वाले मतदान की सामगरी का वित्रण शुरू हो गया है हम मुझूद है नेरु स्टेडियम में यहाँ पर तीन बड़े बड़े डॉम बनाए गए हैं इन तीन डॉम में 172 सेक्टर बनाकर मतदान सामगरी का वित्रण किया जा रहा है यहां से 2677 मतदान केंद्रों के लिए मतदान सामगरी का वित्रन किया जा रहा है इसमें एक विधान सबा शेत्र महू दार लोग सबा का है उसका भी सामगरी वित्रन यही से ही किया जा रहा है सुब़ छे बज़े से मतदान सामगरी का वित्रन शुरू किया गया है नेरू स्टेडियम में 10708 मतदान दल के सदस्य मतदान सामगरी प्राप्त करकर लगबग साड़े 700 वहानों से मतदान केंद्रों की और रवाना होंगे इसका उन्हें प्रेक्षिक्षन भी दिया जा चुका है इन दो संसद्ये शेत्र के आठ विदान सभा शेत्रों के साथ धार के शेत्र का महू की सामगरी भी यहां से वित्रित की जा रही है कर्मचारी के रूप में कुल 688 कर्मचारी रहेंगे 860 साइकों को नियुक्त भी किया गया है तो यह पहली बार है जब इस तरह से सेक्टर की विवस्ता की गई है तो देखिए MP में लोकसभा के आठ सीचों पर मतदान सामगरी का वित्रण जारी है ऐसे में हम लगातार कवर कर रहे है मेरे साथ जुड़ गया है मेरे सहयोगी पुनीत विजवर गिया इंदोर से पुनीत अभी क्या कुछ तयारियां चल रही है जी अंजली देखिए मतदान सामगरी का वित्रण शुरू हो चुका है बड़े-बड़े डॉम बनाए गए है जहां से मतदान सामगरी का वित्रण किया जा रहा है इस पूरे मामले को लेकर इंदोर कलेक्टर आशी सीव ब्रीफ कर रहे हैं हम उनको सुन लेते हैं यहां पर ही मुझूद है जी आज चुकी सामगरी वित्रण का दिन था जल चनाओ है और सभी पूलिक पार्टी जहां पर सामगरी वित्रण के लिए आई और सामगरी वित्रण जो है सारी की सामगरी उनके द्वारा टेबल पर ही उकलब कर दी जाए एक सो बातर काउंटर बनाए गए थे और उसके साथ साथ गर्मी से बचने के लिए नकेवल रोम की साइज हम लोगों ने बढ़ाई थी बल्कि बड़ी संख्या में कूलर और मिस्ट फैंस भी लगाए गए जिनका बहुत अच्छा प्रियोग हुआ सबी करणचारियों को चाच और आम का पना भी दिया गया जो गर्मी में गर्मी से लड़ने के लिए जो कारगर से दोता है इसके साथ एक अस्पताल भी हम लोगों ने आप पर फाइव बेट का बनाया था जिसमें आई-स्यू के व लोटिंग के लिए वो भी हम लोगों ने यहाँ पर पहली बार रखी थी उसका भी लोगों ने बहुत अच्छा उप्यों किया तो कुल मिलाके जो हमारी विरस्था थी जिसका उद्देश था कि कम से कम परिशानी का सामना करते हुए बिना लाइन में लगे हुए बहुती स सामगरी का वित्रन किया रहा है और इस बार जो विवस्ताय की गई है वो अभी तक की सबसे बहुतिन विवस्ताय बताए जा रही है जी अब जैसा कि कलेक्टर आशीश सिंग को सुना हमने उनका कहना है कि गर्मी से निपटने के लिए भी कुछ-कुछ इंतजाम किये गए ह जी देखिए गर्मी से निपटने के लिए यहाँ पर 400 ओरो वाले सां और वाले कुलेर लगा गये हैं इसके अलावा गया एनौः फैरी पना की व्यवस्ता की गया है। ठंडे पानी की बहुत अच्छी विवस्ता यहां पर हर एरिया में की गई है तो गर्मी से बचाने के लिए ही इतने बड़े डॉम बनाये गए हैं जिसके अंदर पूरी ठंड़क की विवस्ता है साथ ही एक टेंपरेरी होस्पिटल भी बनाये गया है ताकि तेज गर्मी की व चंट्या मामा विश्व विद्याले परिसर से आज एवियम सहित चुनाव सामगरी का वितरन किया जा रहा है जिले के एक हजार पांट सो अरतालस मतदान केंद्र बनाये गए हैं जिन में जिले के करीब साथ हजार अधिकारी कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है तो यारिया पोलिंग पाठियों की खरगोन में भी मद्रप्रदेश में चौथे चौरण में आठ सीटों पर वोटिंग होनी है किन सीटों पर वोटिंग होनी है वो भी आपको बता देते हैं देवास, इंदोर, उजेन, धार, रतलाम, मंदसौर, खरगोन और खंडवा लोकसभा सीट पर 13 मई को मतदान होगा इन सीटों पर बीजेपी और कॉंग्रेस में ही मुख्य मुकाबला है तो देखिए ये वो आठ सीटे है जहां पर चौथे चरण के तैत मद्यप्रदेश में वोटिंग की जाएगी आपको बता दू कि लोग सबचुनाफ साथ चरणों में हो रहा है लेकिन मद्यप्रदेश के 29 के 29 सीटे 4 चरण में समाप्थ हो जाएगी कल मद्यप्रदेश में लोगसभा का अंतिम चरण है चौथा चरण है ऐसे में आठ सीटों पर मतदान होना है कौन सी है वो सीटे देवा, सिंदोर, उजेन, धार, रतलाम, मंदसोर और खरगोन और खंडवा ये वो आठ सीटे है जहाँ पर कल यानी 13 मई को मतदान होगा अभी-अभी हमने जायजा लिया लगाता है प्रशासन की तरफ से तयारिया की जा रही है, मतदान दल जो है उनको सामगरी का वितरन किया जा रहा है और ऐसे में अब तयारिया पूरी होती हुई नजर आ रही है ये बात करने अगर इनार्ट सीटों की तो देखिए सारी ही सीटों पर बीजेपी और कॉंग्रेस में ही मुख्य मुगाबला है लेकिन लेकिन इन दौर में सियासत पलट गई है, इन दौर में कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से कोई भी प्रत्याशी नहीं है, इसे में इन दोर सीट के अगर में बात करूं तो वो नोटा है तो हम बात कर रहे थे कि आज से मतदान दल मतदान सामगरी लेकर रवाना हो रहे हैं बुरहनपूर में कलेक्टर भव्या मित्तल ने मतदान दलों को रवाना किया जिले में 652 मतदान केंद्र बनाए गए है चोठे चरन की मतदान के लिए मतदान दलों को बुरहनपूर से आज रवाना किया है और बुरहनपूर में 346 मतदान केंद्र है वही हम उसकी मद्दान केंद्रों के बात करें तो यहां पर क्रिटिकल मद्दान केंद्र जो है 116 मद्दान केंद्र है और बुर्हानपुर जीले के हम बात करें तो पाच लाग इनक्यान्य हुजार एक वोटर्स है उसमें से पुरुज दुव लाग लाग ही और महिला मध्यान्य हजार रूम मद्दान मद्दान है और यह सबी अपने मात का उपियों करेंगे धेखिए धीले धीले जब मद्दान दलोंको रवाना किया है और अब जो है रिजर्व बल जो बचा है रिजर्व में रखा गया ताकि कहीं पर भी किसी भी मद्दान के इंदर में कुछ तरी की समस्या होती तो वहाँ पर रिजर्वर को भी जाएगा तो देखे बुरहनपुर की तस्मीरे देखे आपने चौथे चरण को लेकर तैयारिया अब अपने अंतिम स्वरूप में है चौथे चरण के लिए शनिवार को शाम 6 बजे चुना प्रचार पूरी तरह से थम गया अब प्रत्याशी केवल डो टो डो जाकर ही कैमपेन कर सकेंगे इस चरण में किस राज्यो की कितनी सीटों पर मतदान होना है और इसके लिए MP के दिगजों की क्या तैयारिया है जानने के लिए देखें रिपोर्ट 13 मई को होने वाले चौथी चरण के मतदान के लिए चुनाप रुचार आज थम गया इसमें 10 राज्यों की 96 सीटों पर मतदान होना है इस चरण में खुल 1717 प्रत्याश्यों की खिस्मत का फैसला होगा आंधर प्रदेश की 25 सीटों पर मतदान तेलंगाना की 17 सीटें, उत्तर प्रदेश की 13 सीटें, महराश्यों की 11 सीटों पर होगी वोटें मधिप्रदेश और पश्चिम बंगाल की 88 सीटों पर मतदान बिहार की पाथ सीटें, जारखंड और ओडिशा की चार-चार सीटें और जमो कश्मीर की एक सीट पर डाले जाएंगे वोट मधिप्रदेश की आठ सीटों पर होने वाले चुनाव में 74 बत्याशी मैदान में है यहां बीजेपी और कॉंग्रिस ने पूरी ताकत जोक दी है सीएम डॉक्टर मोहन यादव, पुर्व सीएम शिवराज सिंग चौहान साहित प्रदेश के तमाम बड़े नेता सभाई कर रहे हैं कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता भी मालवा निमाड अंचल में देरा डाले हुए हैं पिछले दिनों इस अंचल को साथने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने धार और खरगोन तो राहुल गांधी ने रतलाम और खरगोन में सभाई की देवास, उजैन, मंदसौर, रतलाम, धार, इंदौर, खरगोन और खंडवा में चुना कुल 74 प्रत्याशी के भाग्य का होगा फैसला इंदौर में सबसे अधिक 14 प्रत्याशी तो खरगोन में सबसे कम 5 प्रत्याशी मैदान में चुनाव प्रचार के आखरी दिन बीजेपी और कॉंग्रिस ने पूरी ताकत जोग दी मद्यप्रदेश के सीएम डौक्टर मोहन यादव ने इंदौर, रतलाम और मंदसौर का दौरा किया तो अहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने धार, देवास और आगर मालवा में चुनावी सभाओं को संबोधित किया अब देखना है कि दिगजों की ये महनत कितनी रंग लाती है ब्यूरो रिपोर्ट विस्तार निउस तो देखिए देश में लोगसभा चुनाव साथ चर्णों में हो रहा है मद्यप्रदेश में लोगसभा चुनाव चाथ चर्णों में हो रहा है यानि मद्यप्रदेश की सभी 29 सीटों पर 4 चर्णों में मतदान प्रक्रिया संपन हो रही है अब तक तीन चरणों में 21 सीटों पर मतदान हो चुका है चौथे और अंतिम चरण में 8 सीटों पर 13 मई को मतदान होना है सभी 29 सीटों को जीतने के लिए प्रदेश में बीचेपी संगठन के सभी निताओं ने जीतोड मेहनत की है चुनाव में प्रचार के लिए सीएम जॉक्टर मोहन यादव ने भी दिन रात एक कर दिया है अकेले मुख्यमंत्री जॉक्टर मोहन यादव की बात करें तो उन्होंने लोकसभा चुनाव का नोटिफिकेशन जारी होने के बात से एक दिन भी आराम नहीं किया है वो लगातार चुनाव प्रचार प्रसार करते हुए दिख रहे हैं सीएम जॉक्टर मोहन यादव प्रदेश की सभी 29 लोकसभा सीटों पर पहुँचे इस दौरान उन्होंने 185 विधान सभाएं कवर किये हैं या उनके कारिकरम हुए मुख्यमंत्री ने 177 सभाएं ली 56 रोट्शों किये हैं सीएम 29 में से 22 प्रत्याशियों के नामांकन में भी शामिल हुए खुद पहुचे सीएम 13 अलग-अलग जिलों में रात में भी रुके तो धुआधार प्रचार देखने को मिला इस बार MP के सीएम डॉक्टर मोहन यादव का ये आकड़े बता रहे है केस बार रिकॉर्ड तोड प्रचार किया है भारतिय जुनता पार्टी ने उसमें भी CM डॉक्टर मोहन यादव ने भारती जन्ता पार्टी के स्टार प्रचारक माने जाने वाले CM डॉक्टर मोहन यादव हम बात कर रहें मध्यप्रदेश के लेकिन देखिए कुछ ऐसा हुआ है जो दिल्ली के तार अब मध्यप्रदेश से जोड रहा है देखें जेल से बाहर आते ही केजरिवाल का आकरामक रूप देखने को मिला है और इस आकरामक तक को आगे बढ़ाते हुए केजरिवाल ने शुवरात सिंग चोहान का नाम लेकर BJP पर जम कर हमला बोला मध्यप्रदेश के मुक्या सीम डॉक्टर मोहन यादव ने भी केजरिवार के वार पर जम कर पलटवार किया है ये वार पलटवार का आपको पूरा सिलसिला दिखाते हैं इसलिए पहले चली आपको सुनवाते हैं कि केजरिवाल ने आखिर ऐसा क्या कहा है जिससे मध्यप्रदेश और 36 गड़ की सियासत उपान पर है अडवानी जी की राजनीती खतम कर दी इनोंने मुरली मनावर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यप्रदेश का चुनाव जीत के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी ने बनाया उसक सब्सक्राइबail क्या खेए अब हैंब जब केजरिवाल नन ने मद्रदेश की राजनीती में प्रज़ दू करना तुब लाजमी था सब्सक्राइब युश्यदान इस इंड ते लाज़न्ट्र ने इट का जवाब पत् político है मुख्यमंत्री बताया है अब जब पडोसी के घर में कोई बाहरी घुस पैठिया आ जाए तो पडोसी भाला कैसे चुप बैट सकता है सीम डॉक्टर मोहन यादव के बाद अब 36 गड़ के मुखिया सीम विश्टुदेव साई भी इस रण में कूद पड़े है और अरविंद केजरिवाल को विश्टुदेव साई ने अपना घर बचाने की नसीहत दी है अरविंद केजरिवाल, सीम डॉक्टर मोहन यादव और सीम विश्टुदेव साई के बीच की इस तक्रार ने लोकसबाद चुनावों के बीच राजनतिक माहल में और भी सरगर्मी पैदा करती है केजरिवाल के तिहार से बाहर आते ही उनके तेवर में भी बड़ा बदलाव आ गया है हाला कि अब केजरिवाल के ये तेवर इंडिया गड़बंदन की पंक्चर गाड़ी में कोई जान फूक पाते है या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा और इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है रायसेन से देखे डॉक्टर जैप्रकाश किरार की सडख हाथसे में मौत हो गई है बीजेपी के पूर्व जिला ध्यक्ष थे डॉक्टर किरार, एमपी बीजेपी कारस समिती के सदस्य भी थे डॉक्टर किरार और इसी बीच ये बड़ी दुरगटना की खबर निकल कर सामने आ रही है रायसेन से जहां पर सड़क हाथसे में डॉक्टर जैप्रकाश किरार की मौत हो गई बीजेपी के पूर्व जिला ध्यक्ष रह चुके है डॉक्टर किरार और साथी साथ एमपी बीजेपी कारस समिती के सदस्य भी थे डॉक्टर किरार